Hello everyone, welcome to Learner Bee Extra. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Class 7th Maths की बुक का चैप्टर 11 Exercise 11.3 का क्वेश्चन नंबर हम लोग 8 तक इसमें देख चुके हैं और इसके आगे के क्वेश्चंस अब हम लोग इसमें देखेंगे। तो 8 तक हमने देख लिया, अब क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं। Shazli took a wire of length 44 centimetre. तो शाजली जो है उसने एक वायर लिया है जिसकी जो लेंथ है ना वो 44 सेंटीमीटर है, यानी कि हम इसको इसका पेरीमीटर मान सकते हैं। And bend it to the shape of a circle, मतलब पहले ये ऐसा वायर था, फिर उसने उसको एक सर्कल के शेप में बेंड कर दिया। तो अब इस सर्कल का हम लोगों को रेडियस फाइंड आउट करना है, तो आराम से कर सकते हैं क्योंकि हमें तो पेरीमीटर यानी कि सर्कल की सरकमफेरेंस पता है। फिर हमें इसका एरिया भी फाइंड आउट करना है, फिर हम रेडियस फाइंड आउट कर लेंगे तो हम एरिया भी फाइंड आउट कर लेंगे। अब अगर if the same wire is bent into a square, अगर ये जो वायर था इसको हम लोग सर्कल ना बना करके हम अगर स्क्वायर, स्क्वायर बनाते तो उस स्क्वायर की साइड्स की लेंथ क्या होती। Which figure encloses more area, circle और स्क्वायर। अब फिर हमें एरिया का देखिए सरकमफेरेंस निकालना है, ठीक है, सॉरी सर्कल का हम लोगों को सरकमफेरेंस भी निकालना है, एरिया भी निकालना है। फिर उसके बाद जो स्क्वायर है उसका एरिया भी निकालना है, और फिर स्क्वायर का एरिया निकालने के बाद हम लोगों को ये बताना है कि स्क्वायर का एरिया ज़्यादा है या फिर सर्कल का ज़्यादा है। तो क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है, देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन में हमें सबसे पहले ये बोला गया है, क्वेश्चन नंबर पहले तो लिख लेते हैं कि भाई क्वेश्चन नंबर 9 है। क्वेश्चन नंबर 9 में हम लोगों को एक चीज़ तो ये बताई है कि जो वायर है ना, इस वायर की लेंथ क्या है। तो लेंथ है वायर की 44 सेंटीमीटर, 44 सेंटीमीटर वायर की लेंथ है। और इस वायर को उन लोगों ने किस में कन्वर्ट कर दिया है, सर्कल में। अब सर्कल में कन्वर्ट कर दिया है अगर वायर को ऐसे करके, तो यानी कि हम लोगों को सरकमफेरेंस पता है सर्कल की कितनी, 44, क्योंकि ये जो लेंथ है इसी को ही तो मोड़ा है तो ये सर्कल बन गया। तो हम लोग लिखेंगे सरकमफेरेंस, ठीक है, circumference of circle, circumference of circle यहाँ पर 44 सेंटीमीटर है। समझ में आ रहा है ना आपको? Sorry, circumference of circle 44 centimetre. Circumference of circle का फॉर्मूला क्या होता है, 2 पाई आर. तो सरकमफेरेंस ऑफ सर्कल 44 है, यहाँ पर लिख दो, पाई की जगह 22/7 रखो, तो इससे आपके पास क्या आ जाएगी, रेडियस की वैल्यू आ जाएगी। और हम लोगों को रेडियस की वैल्यू ही तो निकालने को इन्होंने बोला है, है ना, तो निकाल लेते हैं। अब 7 क्योंकि यहाँ डिवाइड में था, इधर जाके क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। और ये जो 2 और 22 है इधर जो है, अ, मल्टीप्लाई में थे आर के साथ, ये डिवाइड में आ जाएंगे। ये सब चीज़ें तो हम बहुत बार कर चुके हैं, है ना। तो 22 into 22, 2 into 22 क्या होता है, 44, तो ये तो इससे कट जाएगा पूरा का पूरा। तो हमारे पास रेडियस की वैल्यू क्या आ गई, रेडियस, रेडियस हमारे पास आ गया है क्या, सेवन सेंटीमीटर, ठीक है। रेडियस हमारे पास सेवन सेंटीमीटर आ गया है। तो क्या हम लोग इससे एरिया निकाल सकते हैं? जब हमारे पास रेडियस आ गया सेवन सेंटीमीटर तो हम एरिया निकाल लेते हैं, एरिया ऑफ सर्कल निकाल लेते हैं। एरिया ऑफ सर्कल का फॉर्मूला क्या होता है? पाई आर स्क्वायर. तो पाई आर स्क्वायर यानी कि twenty two by seven into seven into seven, तो एक सेवन से सेवन कट गया, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन टू जा फोर्टीन फिफ्टीन, यानी कि एरिया ऑफ सर्कल क्या आ गया? वन फिफ्टी फोर सेंटीमीटर हमारे पास एरिया, सेंटीमीटर स्क्वायर हमारे पास एरिया ऑफ सर्कल आ गया, ठीक है। वन फिफ्टी फोर सेंटीमीटर स्क्वायर हमारे पास एरिया ऑफ सर्कल आ गया है। अब हमें इसको कंपेयर करना है area of, sorry area of circle हमारे पास वन फिफ्टी फोर सेंटीमीटर आ गया। अब एरिया ऑफ स्क्वायर निकालना है, क्यों? क्योंकि यही जो वायर था इसको हमने किस में कन्वर्ट कर दिया था? स्क्वायर में। तो एरिया ऑफ स्क्वायर भी हमारे पास आ गया। एरिया ऑफ स्क्वायर क्या आ गया? एरिया ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है? साइड इंटू साइड। अब हमें साइड की वैल्यू निकालनी है तो साइड की वैल्यू निकाल लेते हैं। एरिया ऑफ स्क्वायर, अब एरिया ऑफ स्क्वायर तो हम लोग पहले निकाल नहीं सकते हैं ना, पहले हम लोगों को क्या निकालना है? पहले हमें एरिया ऑफ स्क्वायर की जगह हमें पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर निकालना पड़ेगा। क्यों पेरीमीटर? क्यों? क्योंकि पेरीमीटर हम लोगों को गिवन है 44। पेरीमीटर से हम लोग क्या निकालेंगे? साइड की वैल्यू निकालेंगे। तो पहले निकालते हैं पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर, ठीक है। तो पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर हमारे पास क्या है? यही है 44। क्यों? क्योंकि भाई यही स्क्वायर बनाया था। फॉर्मूला क्या होता है पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर का? फोर इंटू साइड होता है। अब फोर को नीचे पहुंचा देंगे तो साइड की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी। क्या आ जाएगा? साइड की वैल्यू आ जाएगी अलेवन। तो फोर वन ज़ा फोर, फोर वन ज़ा फोर, तो साइड क्या आ गई? साइड हमारे पास अलेवन आ गई स्क्वायर की। अब हम एरिया निकालेंगे, बड़ा क्वेश्चन है ना। अब हम निकालेंगे area of square. Area of square का फॉर्मूला क्या होता है? पाई आर, सॉरी पाई कहाँ से आ गया? एरिया ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला होता है side into side, side into side, यानी कि साइड को दो बार मल्टीप्लाई कर दोगे तो eleven into eleven, eleven into eleven क्या होता है? One twenty one, one two one centimetre square, ठीक है। तो एरिया ऑफ स्क्वायर क्या आ गया हमारे पास? 121 सेंटीमीटर स्क्वायर हमारे पास एरिया ऑफ स्क्वायर आ गया। अब देखो ज़रा कि एरिया ऑफ सर्कल कितने था? एरिया ऑफ सर्कल था 154 सेंटीमीटर और एरिया ऑफ स्क्वायर कितना आया है? 121 सेंटीमीटर। तो भाई किसका एरिया बड़ा है? तो एरिया, अब मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, देखिए स्पेस की थोड़ी सी कमी हो गई है तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, ठीक है। आपको नीचे लिखना है area of circle is greater than area of square. देखिए हमारा क्वेश्चन में ना बहुत सारी चीज़ें पूछी गई थी। पहले हमें बताया गया था कि भाई एक वायर है जिसकी लेंथ है 44 सेंटीमीटर, उससे आप लोगों को सर्कल बना दिया है। अब उस सर्कल की रेडियस निकालो। तो हम लोग क्योंकि वायर हमें पता है वायर की जो लेंथ होती है आप उसको गोल घुमाते होगे तो सरकमफेरेंस ऑफ सर्कल की वैल्यू आ जाएगी। तो 44 था, तो सरकमफेरेंस ऑफ सर्कल का फॉर्मूला लगा के हम लोगों ने रेडियस की वैल्यू निकाल ली। क्या रेडियस की वैल्यू हमारे पास यहाँ पर सेवन आ गई थी।
फिर एरिया ऑफ सर्कल का हमने फॉर्मूला लगाया तो ये आ गई वैल्यू। फिर आप लोगों को फिर यही जो वायर था ये आप लोगों ने स्क्वायर में बनाने को कह दिया था इन लोगों ने हमसे, तो स्क्वायर में बनाया था तो बाहर बाहर की चीज़ क्या होती है, पेरीमीटर। तो पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है, फोर इंटू साइड, तो फोर्टी फोर अपॉन फोर, तो साइड की वैल्यू क्या आ गई इलेवन। फिर हमें एरिया निकालना था, एरिया ऑफ स्क्वायर आ गया वन ट्वेंटी वन। फिर हमसे पूछ रहे थे कि एरिया ऑफ स्क्वायर बड़ा है कि एरिया ऑफ सर्कल बड़ा है, तो भाई स्क्वायर छोटा था और सर्कल बड़ा था, तो वो बता दिया। तो देखिए बड़ा क्वेश्चन था भाई, बड़ा टाइम लग गया है ना। तो क्वेश्चन नंबर नाइन बड़ा भी है एंड इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है काफ़ी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, from the circular sheet of radius 14 centimetre, ठीक है, एक सर्कुलर शीट है उसका रेडियस क्या है, रेडियस हमें बता रखा है कि 14 सेंटीमीटर है, और two circles of radius 3.5 centimetre are and rectangle of length this and breadth this are removed. मतलब ये देखिए ये फिगर है ना, ये पूरा का पूरा, ये पूरा एक सर्कल है, ठीक है। बड़े सर्कल में से दो छोटे छोटे सर्कल बनाए और एक रेक्टेंगल बनाया और इसको क्या कर दिया, रिमूव कर दिया। तो आप लोगों को बताना है कि एक बड़े सर्कल में से ये दो छोटे सर्कल हटा दिए और ये रेक्टेंगल भी हटा दिया, तो ये बचा हुआ एरिया, बचा हुआ जो है एरिया ये कितना बचा है वो हमें बताना है। तो क्या करेंगे हम लोग, पहले बड़े वाले सर्कल का एरिया निकाल देंगे, फिर दो छोटे वाले का एरिया निकाल देंगे, फिर इसका एरिया निकाल देंगे। देखिए बता ही देती हूँ ना पूरा। क्वेश्चन नंबर टेन करना है ना हमें। क्वेश्चन नंबर टेन में हम लोगों को बता रखा है कि एक बड़ा सर्कल है, बड़ा सर्कल जो है एक सर्कुलर शीट है, ऐसे करके एक शीट है, इस शीट का जो रेडियस है ना वो हमें बता रखा है फोर्टीन सेंटीमीटर। तो हमें बोल रखा है radius of circular sheet, radius of circular sheet, ठीक है, सर्कुलर शीट जो है उसका रेडियस है, radius of circular sheet is fourteen centimetre, ठीक है। अब हमें बता रखा है कि इससे दो सर्कल हमें निकाल दिए हैं हमने, तो पहले हम इस एरिया निकाल लेते हैं सर्कुलर शीट का। तो एरिया ऑफ शीट क्या आ जाएगा, pi r square, pi r square. तो पाई की value twenty two by seven, r है फोर्टीन और फोर्टीन, तो सेवन टू जा फोर्टीन, है ना। तो twenty two into two into fourteen यानी कि क्या आ गया, इसकी वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी टू और की टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्टी फोर और फोर्टी फोर इंटू फोर्टीन का जो आंसर आएगा वो आएगा सिक्स वन सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर। तो एरिया ऑफ शीट क्या आ जाएगा, एरिया ऑफ शीट, तो शीट का जो एरिया है वो आ जाएगा सिक्स वन सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। अब आप लोगों को बोला क्या है कि इसमें से ना दो छोटे छोटे सर्कल्स हैं उनको उनका एरिया निकालना है। तो area of two small circle, तो area of two small circle क्या होगा वो भी निकालना पड़ेगा।
Area of two small circles, ठीक है। तो एरिया निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, और दो हैं और दोनों की डायमेंशन सेम है तो टू हो जाएगा। और स्मॉलर सर्कल का हम लोगों को रेडियस क्या बता रखा है, रेडियस हम लोगों को स्मॉल छोटे वाले जो सर्कल है ना उनका रेडियस हमें बता रखा है, रेडियस रेडियस हम लोग को बता रखा है थ्री पॉइंट फाइव छोटे वाले सर्कल का, ठीक है। तो छोटे वाले सर्कल का रेडियस हमें बता रखा है। अब हम लोग निकाल लेते हैं इसका एरिया। तो two into twenty two by seven into thirty five, two से क्यों मल्टीप्लाई किया, क्योंकि दो हैं, है ना। अब जब इसको आप लोग काटेंगे, पॉइंट हटा के यहाँ पे जीरो बढ़ा दो, पॉइंट हटा के यहाँ पे जीरो बढ़ा दो, तो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, ठीक है, टू फाइव ज़ा टेन, फाइव से फाइव कट जाएगा, टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन और फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, तो अलेवन इंटू सेवन यानी कि area of two small circle आ गया सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर स्क्वायर। अब एक रेक्टेंगल भी है, उस रेक्टेंगल का अब हमें एरिया ऑफ रेक्टेंगल निकाल लेते हैं। एरिया ऑफ रेक्टेंगल, स्पेस कम हो गई बच्चों, सॉरी। हाँ, रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ। तो लेंथ हम लोगों को गिवन है रेक्टेंगल की कितनी, लेंथ गिवन है थ्री और ब्रेथ गिवन है हम लोगों को वन, तो यानी कि थ्री इंटू वन, तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या हो जाएगा, थ्री सेंटीमीटर स्क्वायर। अब हम लोगों को रिमेनिंग, अब ये दो और ये इसमें से इसको हटाना है इस एरिया में से, तो फिर उसके बाद हम लोगों को एरिया ऑफ रिमेनिंग शीट, तो एरिया ऑफ रिमेनिंग शीट, तो area of remaining sheet remaining कर देना, ठीक है, I N G भी लगा देना। क्या हो जाएगा, इसको में से सिक्स वन सिक्स में से आप क्या करेंगे, माइनस करेंगे दिस और दिस को, क्योंकि भाई इन दोनों को माइनस करेंगे तो बचा हुआ निकल जाएगा सेवेंटी सेवन प्लस थ्री, तो सेवेंटी सेवन प्लस थ्री क्या हो जाएगा, एट्टी। इसका मतलब six one six minus eighty, six one six minus eighty का फॉर्म आंसर क्या आ जाएगा, five thirty six centimetre square. तो आंसर क्या आ गया इसका, देखिए नीचे, सॉरी यहाँ बच्चों, five thirty six centimetre square, space कम पड़ गई थी। तो हमें क्वेश्चन में बोला गया था कि भाई पहले तो बड़े वाले सर्कल का एरिया निकालो, तो बड़े वाले सर्कल का एरिया निकाल दिया, ठीक है, वो क्या आया सिक्स वन सिक्स। फिर दो छोटे छोटे सर्कल बन रहे थे, एक बड़ा एक रेक्टेंगल बन रहा था, तो दो छोटे सर्कल का एरिया निकाल दिया, हमें रेडियस गिवन था पाई आर स्क्वायर और दो थे तो टू से मल्टीप्लाई कर दिया। फिर एरिया ऑफ रेक्टेंगल निकाला, फिर इन दो इन दोनों और इसको माइनस करना था ना बड़े वाले से, तो इन दोनों इन तीन को प्लस कर दिया हमने, तो ये वाला आ गया, देखिए सेवेंटी सेवन प्लस थ्री करा तो एट्टी, और एट्टी को सिक्स वन सिक्स से माइनस कर दिया, तो हमारा क्वेश्चन नंबर टेन हो गया सॉल्व। तो ठीक है, ये हो गया। अब क्वेश्चन नंबर टेन हो गया, क्वेश्चन नंबर इलेवन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन में हम लोगों को बोला गया है कि सर्कल ऑफ रेडियस टू सेंटीमीटर, एक सर्कल है, है ना, उसका रेडियस जो है ना वो क्या है, टू सेंटीमीटर है सर्कल का radius. Is cut out from the square piece of aluminium sheet of side Six centimetre. तो एक सर्कल, एक स्क्वायर की शीट है जिसकी साइड जो है ना वो सिक्स सेंटीमीटर है, मतलब सारी साइड सेम होंगी, स्क्वायर की सारी साइड सेम होती हैं। इसमें से एक सर्कल को बाहर निकाला गया है और सर्कल का रेडियस बता रखा है टू सेंटीमीटर। तो what is the area left over aluminium sheet, तो सिंपल माइनस करना है हमें। देखिए क्या बोला है इन लोगों ने, क्वेश्चन नंबर इलेवन में बिल्कुल वही चीज़ करवा रहे हैं जो टेन में कराया था, बस उससे थोड़ा सा कमी है इनफैक्ट। तो साइड ऑफ स्क्वायर अगर हम लोगों को बोले हैं कि कितना गिवन है साइड ऑफ स्क्वायर, तो साइड ऑफ स्क्वायर शीट हम लोगों को दे रखी है six centimetre. Side of square sheet, side of square sheet है six centimetre, side of square sheet is equal to six centimetre. तो एरिया निकाल लोगे इसका, एरिया ऑफ शीट क्या हो जाएगा, एरिया हो जाएगा साइड का स्क्वायर, एरिया है साइड का स्क्वायर, यानी कि सिक्स का स्क्वायर, सिक्स सिक्स का क्या होता है थर्टी सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर। हाँ, अब आप लोगों को रेडियस बता रखा है किसका, सर्कल का, जो कि इस स्क्वायर की शीट में से काट रहे हो आप। तो रेडियस ऑफ सर्कल आप लोगों को बता रखा है, रेडियस ऑफ सर्कल, सर्कल का रेडियस क्या बता रखा है टू सेंटीमीटर। तो आप एरिया निकाल लोगे, area of circle, area of circle निकाल लो, क्या है pi r square, pi r square की जगह पाई की जगह twenty two by seven, two into two, तो यानी कि eighty eight by seven centimetre square है ना। अब आपको इस सर्कल को माइनस करना है शीट में से और फिर एरिया बताना है। तो area of left over sheet, क्यों लेफ्ट ओवर क्यों, क्योंकि शीट में से सर्कल को माइनस करना है, फिर जो एरिया बचेगा वो बताना है। तो area of left over sheet क्या होगा, ये देखिए है ना थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स था एरिया ऑफ शीट है ना, thirty six minus eighty eight by seven, तो हम्म, सेवन नीचे आ जाएगा, इधर हो जाएगा आपका थर्टी सिक्स को सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा टू फिफ्टी टू और माइनस एटी एट, एलसीएम ले रही हूँ मैं, ठीक है। टू फिफ्टी टू में से ए माइनस एटी एट करेंगे तो one sixty seven upon seven बचेगा। वन सिक्सटी सेवन से आप सेवन को डिवाइड करोगे तो twenty three point four four centimetre square. तो area of left over sheet, जो शीट बची हुई है ना, area of left over sheet, बची हुई शीट का जो एरिया है ना वो हमारे पास आएगा ट्वेंटी थ्री पॉइंट फोर फोर। पहले स्क्वायर शीट का एरिया निकाला, फिर उसके से जो सर्कल का एरिया निकाला जो काटा जा रहा है उन दोनों को माइनस कर दिया तो बची हुई शीट का एरिया आ गया, ठीक है। तो हम लोगों ने देख लिए इसमें नाइन्थ देख लिया, टेंथ देख लिया, अलेवेंथ देख लिया। हम्म, अब चलो ट्वेल्थ वाला भी देख लेते हैं क्योंकि फिर काफ़ी ज़्यादा बच जाएंगे ना नहीं तो क्वेश्चंस, फिर उसके नेक्स्ट वीडियो में हम थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन सिक्सटीन सेवनटीन काफ़ी, हाँ तो ट्वेल्थ वाला देख लेते हैं। The circumference of a circle, circle की सर्कमफेरेंस हमें दे रखी है तो हमें इसका रेडियस निकालना है और एरिया, एरिया निकालना है। ईजी सा क्वेश्चन है, है ना। सर्कमफेरेंस दे रखी है हमें तो रेडियस और एरिया आराम से निकाला जा सकता है, कुछ इतना बड़ा इशू है ही नहीं उसमें तो, है ना।
तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में हम लोगों को बोल रखा है कि सरकमफेरेंस ऑफ सर्कल है, circumference circumference of circle, circle का सरकमफेरेंस क्या बोल रखा है, three thirty one point four centimetre. हमें इसका रेडियस निकालना है। तो सरकमफेरेंस ऑफ सर्कल का फॉर्मूला क्या होता है, pi r, two pi r, thirty one point four है ना, आर को अकेला छोड़ दो तो पाई की जगह थ्री पॉइंट वन फोर रख दो, ठीक है, क्योंकि ईजिली कट जाएगा इसलिए आर को अकेला छोड़ना है ना, क्योंकि आर की वैल्यू निकालनी है। अब ये दोनों मल्टीप्लाई में थे ना, इधर जाके डिवाइड, थ्री पॉइंट वन फोर है और ऊपर क्या है, ऊपर है थर्टी वन पॉइंट फोर, तो ये पॉइंट हटाओ नीचे से, ऊपर से नीचे एक ज़ीरो, ये दो हटेगा तो पॉइंट के बाद दो थे तो ऊपर दो ज़ीरो, तो एक ज़ीरो से तो एक ज़ीरो कट गया। ये क्या था थ्री वन फोर, ये भी थ्री वन फोर, तो पूरा का पूरा कट गया। क्या बचा टेन अपॉन टू, तो टू फाइव ज़ा टेन, तो रेडियस क्या आ गया, रेडियस की वैल्यू आ गई फाइव, रेडियस आ गया फाइव सेंटीमीटर। सिंपल सी कैलकुलेशन थी बस, और तो कुछ था ही नहीं। रेडियस फाइव सेंटीमीटर आ गया। अब एरिया तो आप निकाल सकते हो सिंपल सा पाई आर स्क्वायर का फॉर्मूला लगा के। तो एरिया ऑफ सर्कल, इसमें पाई की वैल्यू थ्री, पाई की वैल्यू ना यहाँ पे हम लोगों ने रखी है थ्री पॉइंट वन फोर, क्योंकि कैलकुलेशन आसान हो जाती। एरिया ऑफ सर्कल आ गया हमारे पास पाई आर स्क्वायर, तो पाई की जगह three point one four into five into five, तो three point, three point one four को आप पच्चीस से मल्टीप्लाई जब कर दोगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा seventy eight point five centimetre square. तो seventy eight point five centimetre square area of circle हमारे पास आ गया, ठीक है। तो एरिया ऑफ सर्कल का फॉर्मूला हमारे पास, हाँ सॉरी, एरिया ऑफ सर्कल हमारे पास आ गया सेवेंटी एट पॉइंट फाइव आंसर। तो हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व भी हो गया। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हो गया। अब हम लोग जो आगे के क्वेश्चन है ना वो आगे के वीडियोस में देख लेंगे, ठीक है। Thank you.